कुनों नेशनल पार्क में जब चीता फिर से दोड़ेंगे तो यहां का ग्रास्ट लैंड इको सिस्टिम फिर से रिस्टोर होगा, बायो डाइवर्सिटी और बढ़ेगी, आने वाले दिनों में यहां इको टुरियम भी बढ़ेगा, यहां विकास की नई संभावनाय जन्म लेगी, रोजगार के अउसर बढ़ेंगे, लेकिन साथियों, मैं आज आप से, सभी देशवासियों से, एक आगरह भी करना चाहता हूँ, कुनो नेशनल पार्क में छोड़े गए चितों को देखने के लिए, देशवासियों को कुछ महिने का धैरियत दिखाना होगा, इंतजार करना होगा, सहयोग करना होगा, आज ये चीते महमान बन कर आए हैं, एक शेत्र से अंजान है, कुनो नेशनल पार्क को ये चीते अपना घर बना पाए, इसके लिए हमें इन चीतों को भी कुछ महिने का समय देना होगा, अंतर राष्ट्रिय गाइडलाइन्स पर चलते हुए, भारत इन चीतों को बसाने की पुरी कोशिश कर रहा है, हमें अपने प्रयासों को बीफल नहीं होने देना है, साथियों, दुनिया आज जब प्रकृती और परियावरण की और देखती है, तो सस्ट्रेनेबल डेवलप्मेंट की बाग करती है, लेकिन प्रकृती और परियावरण, पशू और पक्षी, भारत के लिए एकेवल सस्ट्रेनेबिलिटी और सिकूरिटी के विशय ही सिर्फ आइसा नहीं है, हमारे लिए ये हमारी सेंसिबिलिटी और स्पिरुचालिटी का भी आधार है, झाल, प्रकृती Ini करने लेख लिए मारे वेज्स विए, लेकिन आइसरा नहीं प्राइस के लिए झाल, प्रयव में करने भी में ऐिए, भी में करने आइसा नहीं प्रूंचालिटी और सेंस्ट्रेनेवरी करता है, झाल झाल